तो भाई लोग कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ अच्छे ही होंगे। वेल बात करेंगे एक बार फिर Shershah और Bob biswas को लेकर। जैसे कि ये दोनों फिल्में इस साल की बेस्ट मूवीज़ में से एक है और इनकी लड़ाई एक अलग लेवल पर है। जी हाँ, कुछ लोग फैंस कह रहे हैं कि Shershah अच्छी, कुछ लोग कह रहे हैं Bob biswas। कहने का मतलब इन द सेंस ये है कि तारीफ़ों के पुल बांधे जा रहे हैं दोनों फिल्मों के अलग अलग फैंस की तरफ से। वेल बात करते हैं सबसे पहले Bob biswas को लेकर। Bob biswas जो कि crime thriller film है और इसका कॉन्सेप्ट काफ़ी यूनिक लगा मुझे। अगर मैं अपनी बात कहूँ तो ये फिल्म कहानी के कैरेक्टर Bob biswas पर बेस्ड है पूरी मूवी और काफ़ी अच्छी तरह से प्लॉटिंग की गई है। डायरेक्शन ने दिया इसको, डायरेक्शन Diya Annapurna Ghosh ने। फिल्म काफ़ी अच्छी लगी मुझे और मैं सजेस्ट करूँगा उन लोगों को जो मेरी वीडियोस देख रहे हैं, ये मूवी देखो यार, काफ़ी अच्छी मूवी है। मतलब बात करें फिल्म को लेकर, फिल्म को रिलीज़ हुए आज बारह दिन पूरे हो चले हैं और ये फिल्म बारहवें दिन भी काफ़ी अच्छा और स्ट्रॉन्ग कलेक्शन कर रही है ZEE5 से। और जो कलेक्शन आ रहा है फिल्म का आज का वो है एस्टिमेट सात से आठ करोड़ रुपए और उसका जो कलेक्शन हो चुका है बीते कुछ बारह दिनों के अंदर अंदर वो हो चुका है लगभग से लगभग तिरासी करोड़ रुपए। वही जो उसका बजट है वो है महज तीस करोड़ रुपए। यानी कि इस फिल्म ने एक ब्लॉकबस्टर का वर्डिक्ट हासिल कर लिया है, जो कि अपने आप में बहुत बढ़िया बात है। वेल आपकी क्या है राय Bob biswas को लेकर? आपको ये फिल्म कैसी लगी कमेंट में बताना मत भूलिएगा, क्योंकि गाइस ये फिल्म वास्तव में डिजर्व करती है रिस्पेक्ट Abhishek Bachchan की, क्योंकि गाइस उन्हें हर कोई नीचा दिखाना चाह रहा है। वहीं बात करें लिस्ट की दूसरी फिल्म Shershah को लेकर, जो कि बायोपिक है इंडियन, इंडियन सोल्जर, यानी कि इंडियन सोल्जर विक्रम बत्रा, या फिर ये कहें लेफ्टिनेंट विक्रम बत्रा की। जी हाँ, उनकी स्टोरी दिखाई गई है, उनकी, उनका जुनून इस फिल्म में हमें देखने को मिल गया, जो कि गाइस विक्रम बत्रा नजर आए हमें सिद्धार्थ मल्होत्रा के रोल में, नज़र में। यानी कि विद-, विक्रम बत्रा की जो उनकी ज़िंदगी थी हमने जी है, हमने देखी है सिद्धार्थ मल्होत्रा के रोल में। कहने का मतलब ये है भाई, कई बार ऐसा होता है हम बोलना कुछ चाहते हैं और कुछ बोल पाते हैं, वही चीज़ है। फिल्म काफ़ी अच्छी है और ऑडियंस को ये फिल्म काफ़ी ज़्यादा पसंद आई, क्योंकि भाई ये देशभक्ति पर फिल्म डिपेंडेंट थी और इसके सॉन्ग्स भी एक से बढ़कर एक। वेल, पर इसका कंपैरिजन तो यार कलेक्शन के मामले में कहीं नहीं है Bob biswas के सामने। लेकिन मैं आपसे कह रहा हूँ Bob biswas अगर किसी बड़े प्लेटफॉर्म पर रिलीज़ होती तो कुछ और कलेक्शन होता, मगर फिर भी बात की जाए Shershah के बारहवें दिन के कलेक्शन को लेकर, तो आपको बता दूँ इस फिल्म ने लगभग से लगभग आठ करोड़ के आसपास कलेक्शन किया था, जिसके बाद जो फिल्म का कलेक्शन हो चुका था Shershah का टोटल बारह दिनों के अंदर अंदर वो हुआ था लगभग एक सौ छब्बीस करोड़ रुपए और ये एक बड़ी हिट बन चुकी थी अपने बारह दिनों के अंदर अंदर। और इस फिल्म से प्यार तो मिल ही रहा था पब्लिक को काफ़ी ज़्यादा। जी आपकी जो भी हो रहा है कमेंट में बताइएगा।